तब बहन जी ने कहा ऐसी सोच के लोग जो कट्टरपंथी टाइप के होते हैं, मैं भी कहता हूं कि आज भी जो Owaisi के साथ हैं वो कट्टरपंथी मुसलमान हैं, मैं भी ये कहता हूं जो कट्टरपंथी के सोच के लोग होते हैं वो अगर ना आए राजनीति में तो ये सर्व समाज के लिए अच्छी बात होगी। भाजपा वाले हजारों करोड़ रुपया मीडिया पे इन्होंने खर्च कर दिया कि किसी तरह से तुम ये दिखाओ कि लड़ाई सपा भाजपा की है। जब लड़ाई सपा भाजपा की आप दिखाओगे तो जो मुसलमान 19% है ये सपा की तरफ भगेगा। उनको खतरा है कि जिस दिन मुसलमान 10% भी बसपा के साथ आ गया उस दिन समाजवादी पार्टी और भाजपा दोनों खत्म हो जाएगी, बहुजन समाज पार्टी 300 सीट जीतेगी। आज ज़ेबा रिजवान का परिवार, पूरा परिवार इस तरह से रो रहा है कि देख लोगे आप रोआ खड़ा हो जाएगा। कौन जिम्मेदार है? समाजवादी पार्टी के लोग जिम्मेदार हैं। जब से नसीमुद्दीन सिद्दीकी पार्टी से गए उनके हालात आज देखिए। जब हमारे यहाँ थे लखनऊ से चलते थे, 100 जगह उनका स्वागत हो, होता था, सैकड़ों लोग पैर छूते थे, साहब साहब लगा रहते थे। आज कहीं पिछली लाइन में जगह पाते हैं।
नमस्कार आदाब, मेरा नाम है फरहान आकिब खान और आप देख रहे हैं UP TiMES. इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं राज़िक उस्मानी जी। जी हाँ, इनको गोंडा मंडल से ही बसपा का कॉर्डिनेटर बनाया गया है और ये गोंडा की दो विधानसभाओं पे अपने प्रत्याशी लड़ा रहे हैं। आज हम इनसे बात करने के लिए जुड़े हैं चुनावी मुद्दों पर। राज़िक जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका UP TiMES में।
धन्यवाद।
अब आप जनता को बताइए कि आप किन दो सीटों पर अपने प्रत्याशियों को लड़ा रहे हैं और क्या जिम्मेदारी आपको मायावती जी ने दी है।
देखिए, मैं बहुजन समाज पार्टी में 25 साल से काम कर रहा हूँ। मुझे लोकसभा 2019 में बहन जी ने आशीर्वाद दिया था। मैं काफ़ी दिन मेहनत किया, लेकिन सीट गठबंधन में चली गई। फिर बहन जी ने मुझे गोंडा सदर विधानसभा दिया। किन्हीं कारणों से, जो हमारी नेता है जो आदेश करती हैं उसको मानना है। अगर कोई किसी का भी कोई नेता माने तो उसके आदेश को मानना चाहिए।
हम्म।
वो भी बहन जी ने मना किया तो उसके बाद हमको एक सीट बहन जी ने कहा कि कौन सीट जीत सकते हो, तो मैंने कहा बहन जी हमारा यहाँ घर है, वो सुरक्षित सीट है।
ठीक है।
हमारे परिवार का सदस्य 25 साल से मेरे परिवार में एक दलित समाज का व्यक्ति श्याम कोरी, वो हमारे परिवार का हमारा भाई, भतीजा, बेटा, सारे रिश्ते उससे हैं।
जी।
हम लोग दलित समाज का वोट, पार्टी का वोट, प्लस अगर हमारी बिरादरी हम लोग जोड़ लेंगे, चूँकि मैं 30 साल से उसी क्षेत्र में लोगों के दुख सुख में मैं काम कर रहा हूँ, तो हम लोग ये सीट जीत सकते हैं। तो बहन जी इतनी प्रभावित हुई कि को, कोई किसी के ऊपर हज़ार दो हज़ार नहीं खरना खर्चा करना चाहता, और आप एक दलित समाज के एक गरीब जिसके पास डेढ़ बीघा ज़मीन है उसके आप चुनाव में करोड़ों रुपया खर्चा कर रहे हो। वो प्रभावित हुई। मैंने 3-4 महीना मैंने उस पर काम किया। उसके बाद आखिर में जब हफ्ता बचा चुनाव का इधर, तब बहन जी ने बुलाया कि ऐसा है कि मैं तुम्हारी पत्नी को आगे बढ़ाना चाहती हूँ, सुशील महिला है, उनको गौरा विधानसभा से आप चुनाव लड़ाओ।
हम्म।
मैंने कहा बहन जी मैंने सारी
मतलब ये प्रस्ताव ये प्रस्ताव आपने नहीं दिया था या बहन जी ने खुद आपको आपके हाँ।
ए, बहन जी ने मुझे दिया। मैंने कहा मैं सारी एनर्जी यहाँ खर्च कर दिया हूँ, टाइम का नहीं। कहीं बहन जी ने कहा तुम मनकापुर लड़ाओ, समय मिलेगा गौरा जाना नहीं, मेरा संगठन हमारे लोग निगार उस्मानी को चुनाव लड़ाएंगे।
हम्म। ठीक है। अगर आपके राजनीतिक करियर की बात की जाए तो पिछले 20 से 25 साल से अधिक हो गया आपको इस पार्टी में। तो जिस तरह से मंडल के अगर हम प्रत्याशियों की बात करें, नेताओं की बात करें, वो तमाम वक्त आने पर जो भी पार्टियां होती है जिनको लगता है सत्ता में आने वाली, वो पलट जाते हैं। आपने क्यों सिर्फ हमेशा बसपा का दामन थामे रखा?
देखिए, बहुजन समाज पार्टी एक ऐसी पार्टी है, जब राम मंदिर की बात हो रही थी, बीजेपी वाले राम मंदिर की बात कर रहे थे, कांग्रेस ने राहुल गांधी ने बयान दिया था कि मैं सबसे बड़ा हनुमान का मंदिर बनाऊंगा।
हम्म।
तब अखिलेश यादव जी ने कहा कि मैं सैफई में विष्णु का मंदिर बनवाऊंगा बहुत बड़ा। तब हमारी बहना बहन कुमारी मायावती जी ने बयान दिया था कि मैं शिक्षा का मंदिर बनवाऊंगी, मैं विकास का मंदिर बनवाऊंगी, मैं अस्पताल का मंदिर बनवाऊंगी, जो सर्व समाज के गरीबों की ज़रूरत है।
हम्म।
पूजा पाठ तो आप कहीं भी घर में कहीं कर सकते हैं।
ठीक है, इस बार अगर चुनाव की बात करें तो मायावती जी एक्टिव नहीं दिख रही हैं अगर हम बात करें, और जनता बात कर रही है कि इस बार चुनाव में बसपा नहीं है, समाजवादी और भाजपा की सीधी लड़ाई है, क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, बहुजन समाज पार्टी पूरे साल पाँचों साल काम करती है। हमारे माननीय नेता श्रीधर मिश्रा जी ने जुलाई से कार्यक्रम लगाना शुरू किया, हम ही लोगों ने कार्यक्रम कराए, बड़े बड़े कार्यक्रम कराए। हम हमेशा एक्टिव रहते हैं। बहुजन समाज पार्टी की सीधी लड़ाई भारतीय जनता पार्टी से, सुनिए मेरी बात, भाजपा वाले हजारों करोड़ रुपया मीडिया पे इन्होंने खर्च कर दिया कि किसी तरह से तुम ये दिखाओ कि लड़ाई सपा भाजपा की है। जब लड़ाई सपा भाजपा की आप दिखाओगे तो जो मुसलमान 19 परसेंट है ये सपा की तरफ भगेगा। उनको खतरा है कि जिस दिन मुसलमान 10 परसेंट भी बसपा के साथ आ गया, उस दिन समाजवादी पार्टी और भाजपा दोनों खत्म हो जाएगी, बहुजन समाज पार्टी 300 सीट जीतेगी। यही खतरा भारतीय जनता पार्टी को है। इन्होंने मुसलमानों के दिमाग में भर दिया मीडिया के माध्यम से, गोदी मीडिया जो रवीश कुमार जी कहते हैं कि दलित समाज चला गया भाजपा में, दलित समाज चला गया। मैं पूछता हूं उन मीडिया वालों से कि अगर दलित समाज भाजपा में चला गया तो फिर बहुजन समाज पार्टी को वोट कौन देता है? 2019 में भी हमने सपा से ज़्यादा हमको वोट मिला। 2017 में जब बीजेपी की लहर थी तब भी मुझे समाजवादी पार्टी से ज़्यादा वोट मिला। तो अगर दलित समाज चला गया था तो मुझे वोट कौन देता है? दलित समाज ना कभी भाजपा में गया था, ना गया है और ना जाएगा। वो बसपा में था, है और वो रहेगा।
ये बात आपने कही, दलित समाज कहीं नहीं जाएगा, भाजपा में कभी नहीं गया। मायावती जी की एक वीडियो वायरल हो रही है, लगातार होती रहती है चुनाव पर, कि उनका खुद बयान है कि जब चुनाव हमने देखा, चुनाव की कंडीशन देखी, उसमें मैंने अपने लोगों से कहा कि तुम लोग जाकर भाजपा में वोट कर दो। तो ऐसा क्यों है? एक तरफ आप बोल रहे हैं वो दलित समाज भाजपा में नहीं जाता और ख़ुद आपकी मुखिया बयान दे रही हैं कि मैंने खुद कहा कि जाओ भाजपा में वोट करो।
दो बयान मुझे याद है, दो हज़ार दो हज़ार बारह में बहन जी ने बयान दिया था। समझिए क्यों दिया था।
एक सदस्य गांव जो लड़ता है चुनाव और दिल तोड़ के उसके, उसका काम करता है, जब सुबह वो चुनाव हारता है तो पूरे गांव को गाली देता है। बहन जी ने तो मुसलमानों के लिए, गरीबों के लिए, सर्व समाज के लिए सब कुछ न्यौछावर कर दिया था। उसके बाद लोगों ने जो है जात बात पे, हिंदू मुसलमान पे बहुजन समाज पार्टी को वोट नहीं दिया। तब बहन जी ने कहा ऐसी सोच के लोग जो कट्टरपंथी टाइप के होते हैं, मैं भी कहता हूं कि आज भी जो Owaisi के साथ हैं वो कट्टरपंथी मुसलमान हैं, मैं भी ये कहता हूं जो कट्टरपंथी के सोच के लोग होते हैं वो अगर ना आए राजनीति में तो ये सर्व समाज के लिए अच्छी बात होगी। वो कट्टरपंथी चाहे हिंदू समाज के लोग हों चाहे मुस्लिम समाज के लोग हों, बयान तोड़ मरोड़ के पेश किया जाता है। बहन जी का यही बयान था। उसके बाद जितना भी मुसलमानों को काम किया सब बहन जी ने किया। हज हाउस से लेके अरबी फारसी बोर्ड, मदरसा बोर्ड, मदरसा टीचरों का समान वेतन, मदरसा बच्चों का वजीफा, सारे काम मुसलमानों के। देश की पहली नेता बहन कुमारी मायावती जी ने, जिन्होंने 2007 से 2012 तक मुसलमानों को ठेकेदारी में 20% आरक्षण देने का काम किया था, आज तक किसी ने नहीं किया। तो सारा काम हम करते हैं, उसके बाद मुसलमान पता नहीं किस दिमाग से कभी-कभी साइकिल कहने लगता है, लेकिन सारा काम तो हम करते हैं।
कल ही आपका एक पोस्ट देखा गया, एक पोस्ट पे आपका कमेंट देखा गया, आपने उसमें समाजवादी के समर्थकों, मुसलमान समर्थकों की अगर हम बात करें तो आपने कहा वो गुलामी कर रहे हैं समाजवादी की और इनका मुस्तकबिल, इनके बच्चों का मुस्तकबिल इस पार्टी में नहीं है। ऐसा क्यों?
आप ये बताइए, आज आजम खान साहब के आप हमें हमदर्दी है, हालात देख लीजिए। आपके बगल की सीट आरिफ अनवर हाशमी, उनके बाप भी विधायक थे, उनके वालिद भी विधायक थे, वो भी विधायक थे। राम विश्वनाथ आज़ाद जी रो रहे हैं। तमाम ऐसे नेता यहाँ से लेके इमरान महमूद साहब कांग्रेस के बहुत बड़े लीडर थे, उनकी पूरा राजनीतिक भविष्य अखिलेश यादव जी ने खराब कर दिया। गुड्डू जमाली हमारे यहाँ नेता नेता विधानमंडल दल थे, उनका पूरा भविष्य अखिलेश यादव जी ने लालच देके खराब कर दिया। अरे आपको नहीं देना था तो आप ना लेते अपने यहाँ। जब सारी ट्रेनें छूट गई तब कह रहे हो हमारे यहाँ अब सीट पे जगह नहीं है। आप पहले जवाब देते तो लोग अपना रास्ता ढूंढ लेते। आपने कितना नुकसान किया। आज ज़ेबा रिजवान का परिवार, पूरा परिवार इस तरह से रो रहा है कि देख लोगे आप रोआ खड़ा हो जाएगा। कौन जिम्मेदार है? समाजवादी पार्टी के लोग जिम्मेदार हैं।
इसमें समाजवादी को आप जिम्मेदार क्यों ठहरा रहे हैं? मतलब कहाँ पे लग रहा है कि समाजवादी की गलती है?
एक एक चूंकि मैं बहुत पहले कह चुका हूं कि भारतीय जनता पार्टी और समाजवादी पार्टी एक सिक्के के दो पहलू हैं। आप देख लो मोहन भागवत की मीटिंग माननीय मुलायम सिंह से क्यों होती है, अखिलेश यादव जी और योगी जी बैठ के खाना क्यों खाते हैं, स्वतंत्र देव सिंह आते हैं तो मुलायम सिंह यादव से मीटिंग क्यों करते हैं। एक भी फोटो आप भारतीय जनता पार्टी और बहुजन समाज पार्टी के बीच की दिखा दीजिए, मैं आपसे बता, आप ही ला के दिखा दो। सबसे बड़ी, सबसे बड़ा खतरा अगर भारतीय जनता पार्टी को है तो बहुजन समाज पार्टी से। इसीलिए भारतीय जनता पार्टी तमाम अफवाह फैला के मुसलमानों को खासकर गुमराह करती है कि जिस दिन दलित और मुसलमान और सर्व समाज का गरीब इकट्ठा हो गया, इस पूरे देश में तख्ता पलट जाएगा।
ठीक है, आपने बात की, आपने बात की कि मुसलमानों के लिए मायावती जी बेहतर काम करती हैं। अगर मुसलमानों के लिए मायावती जी अच्छा काम करती हैं, बेहतर काम करती हैं, तो नसीमुद्दीन सिद्दीकी पार्टी छोड़कर क्यों गए?
देखिए, नसीमुद्दीन सिद्दीकी पहले देखिए वो क्या थे, क्या हो गए। बहुजन समाज पार्टी ने उन्हें इतना बड़ा कर दिया, पूरे देश में किसी मुस्लिम समाज को सबसे बड़ी ताकत देने वाली नेता बहन कुमारी मायावती जी ने नसीमुद्दीन सिद्दीकी को दिया। उसके बाद जब उन्होंने 2017 में देखा, वो वोट परसेंटेज नहीं देखे कि हमारा वोट परसेंटेज ज़्यादा है, जब वो देखे कि हमारी सीट 18 आ गई, बस वो वो सोचे बसपा खत्म हो रही है, छोड़ के चले गए। जब से नसीमुद्दीन सिद्दीकी पार्टी से गए, उनके हालात आज देखिए। जब हमारे यहाँ थे, लखनऊ से चलते थे, सौ जगह उनका स्वागत हो, होता था, सैकड़ों लोग पैर छूते थे, साहब साहब लगा रहते थे। आज कहीं पिछली लाइन में जगह पाते हैं। यह बहुजन समाज पार्टी है जो जो निचले स्तर से उठा के आसमान पर बिठा देती है, उसका सबूत श्याम नारायण कोरी आपके सामने है।
ठीक है, आपने प्रत्याशियों की बात की। अभी हाल ही में एक वीडियो वायरल हुआ जिसमें बसपा की पचास सीटों का सौदा हो रहा है तीन सौ करोड़ रुपए में।
उस पर तो जो जिसने छापा था उसके ऊपर एफ I R हो गया ना। ये मीडिया देखिए, गोदी मीडिया की ये चाल रहती है कि बहुजन समाज पार्टी को इतना बदनाम, इन्हीं से खतरा है भाई, इन्हीं से भाजपा को खतरा है, बहुजन समाज पार्टी इतना बदनाम करो, उस पर बहन जी ने करके फौरन उनके ऊपर एफ I R भी हो गया।
ठीक है, आपकी सीट दो सीटों की जिम्मेदारी है, अगर उन क्षेत्रों में आप कामयाब होते हैं उन विधानसभाओं में, तो अपने लोगों के लिए क्या करना चाहेंगे जो अभी तक नहीं हुआ है?
देखिए, पहले जैसे हम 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 भी चूँकि तमाम विधायक एमपी के घर आते जाते रहे हैं, तो जैसे हम लोग गए कहें कि भैया विधायक जी अपने निजी काम में बिजी हैं, मैं अपने उनके बेटा बीमार है, अक्सर ये बातें आती हैं, जनता से नहीं मिलते। मैं उन विधायक और एमपीओ से कहना चाहता हूँ, सांसदों से, कि तुम्हारा परिवार पहले ये समाज है, तब तुम्हारा परिवार होगा। इसी समाज ने तुम्हें उस जगह पहुंचाया है कि तुम्हारे यहाँ भीड़ लगती है। पहले पहले अपना बेटा, अपना भाई, अपना अपना रिश्तेदार इन समाज को समझो। घर परिवार तो घर के अंदर ही रहता है। हम लोग इस सोच से काम करें, पहले ये समाज जो लोग इस काबिल बनाएंगे, पहले वो हमारे परिवार, हमारे रिश्तेदार, हमारे भाई हैं, तब मेरा घर परिवार, हमारे रिश्तेदार भाइयों को इस सोच से हम लोग काम करेंगे।
अपने क्षेत्रवासियों को कोई संदेश देना चाहेंगे?
आप लोग, मैं ये संदेश देना चाहता हूं कि बहुजन समाज पार्टी की सरकार में जितनी भी योजनाएं थी, बहन जी ने अभी पुरानी पेंशन जो थी वो बहाली कर दिया है, घोषणा कर दी है। तमाम योजनाएं थी, किसी गरीब को साथ उत्पीड़न नहीं होता था, कोई मारा पीटा नहीं जाता था, कहीं कोई दंगे फसाद। एक बात मैं और आपको बता दूं, पूरे बहन जी के चारों गवर्नमेंट में एक भी दंगा फसाद नहीं हुआ, कोई मारा काटा नहीं गया। और जब कोई दंगे होते हैं तो सर्व समाज के लोगों का नुकसान होता है। एक बयान किसी के देने की हिम्मत नहीं हुई। वरुण गांधी ने 28 मई 2009 को इतने बड़े नेता हैं, पीलीभीत में एक बयान दे दिया था, सांप्रदायिक बयान दिया था बहन जी ने। पता नहीं कैसे वो मंचवे पे उनको जानकारी मिली कि इतना इतना नेटवर्क बहन जी का तेज था कि बहन जी ने उन्हें मंच पे गिरफ्तार कराया था पीलीभीत में, और गेस्ट हाउस नहीं ले गए थे। बहन जी ने उन्हें 19 दिन जेल में रखा था। उसके बाद किसी नेता की हिम्मत नहीं हुई कि प्रदेश में और देश में सांप्रदायिक बयान दे। सबसे ज़्यादा ज़रूरत इसी की है जो ये लोग सांप्रदायिक बयान दे के माहौल बिगाड़ते हैं, ये अपने आप के लिए बिगाड़ते हैं। आप एक भी नेता का नाम बता दो, एक भी सांसद एमपी का नाम बता दो, जब वो चुनाव लड़ने आए थे तब क्या था, आज वो हज़ार करोड़ के मालिक बन गए, दो हज़ार करोड़ के मालिक बन गए, पचास हज़ार करोड़ के मालिक बन गए। मैं पूछता हूँ, जनता को पूछना चाहिए कि भैया आपका कारोबार क्या है, आपने कौन सी फैक्ट्री लगाई है? अरे मेरे साथियों, जनता के हक का पैसा ये लोग लेके बड़े हो जाते हैं।
आपके करीबी और सांसद हैं यहाँ से बृजभूषण शरण सिंह, इस चुनाव में देखा जा रहा है लगातार वो मुस्लिमों को टारगेट कर रहे हैं। कल अभी हाल ही में उन्होंने कलहंस ठाकुर बताया, समाजवादी के जीतने पर रमज़ान के सरसेहरा बनने की बात की है। क्या कैसे देखते हैं इन सब चीज़ों को आप?
सांसद देखिए, बीजेपी का एजेंडा है, उनका एजेंडा है हिंदू मुसलमान करने का, तो अपने एजेंडे पे वो काम कर रहे हैं, अपने एजेंडे में मैं काम कर रहा हूँ। उन्होंने ये रमज़ान वाला बयान दिया था, उसका मतलब आप समझो, उसका मतलब यही है कि मुसलमान जो है सपा को वोट दे दे, सपा को वोट दे दे, अगर मुसलमान सपा को वोट देगा तो बीजेपी जीत जाएगी। वो बयान का मतलब वो सपा को नहीं, वो किसी की मदद नहीं कर रहे हैं, वो मुसलमान को बोल रहे हैं कि ये सपा को वोट दे दे कि बीजेपी जीत जाए। मुसलमान हाथी को वोट दे देगा, बीजेपी हार जाएगी। तो सांसद जी का बयान का ये मतलब है,
अच्छा, ये मतलब आपने निकाला है। चलिए खैर, हम अगर हम काम की बात करते हैं तो मायावती जी मैनिफेस्टो अपना क्यों नहीं बनाती हैं?
ये है, निकाला नहीं है। बहन जी का मैनिफेस्टो हमारा जो बाबा साहब भीमराव अंबेडकर ने संविधान लिखा है, संविधान में सारे चीज़ लिखे हुए हैं। हमारा मैनिफेस्टो वही संविधान है, हम लोग उसी संविधान से काम करते हैं, सारी योजना गरीबों तक पहुंचती है, अंबेडकर गांव हम बनाते हैं। अच्छा, आप तीनों सरकार का काम देख लीजिए, सबसे ज़्यादा काम बहन कुमारी मायावती जी ने किया है। मैं आपको बताऊं बहन जी की सोच, एक भी मेडिकल कॉलेज आज जो है स्थिर में चालू नहीं हुआ कि अच्छी पोजीशन में चला हो, खाली उद्घाटन हुआ है। बहन जी ने पाँच साल में आप देख लो, बहन जी ने कहा कि मेडिकल कॉलेज में भीड़ ज़्यादा हो जाती है, लोगों की भर्ती नहीं होती है। मेडिकल कॉलेज से बड़ा मेडिकल कॉलेज अंबेडकर अंबेडकर नगर में बना है, आप जाके देख लो। बहन जी ने बनवाया था कि अगर बीस जिले के लोग वहाँ बढ़ जाएंगे तो लखनऊ में भीड़ कम हो जाएगी, और वो बन के खड़ा है। जब समाजवादी सरकार बनती है तो वहाँ की सारी मशीनें सैफई मेडिकल कॉलेज में लगा दी जाती हैं, वो आज भी खंडहर पड़ा है। पचास बिल्डिंगें तो दस दस महला वहाँ है और करीब पंद्रह बीस किलोमीटर में बना है, आज भी बना है। आप उसकी फ़ोटो चलाइए एक दिन, हम आपसे कहते हैं आप जाइए और उसकी फ़ोटो लेके चलाइए, ये बहन जी का विकास बोलता है।
ठीक है, बहुत बहुत धन्यवाद आपका हमसे जुड़ने के लिए। तो देखा आपने किस तरह से राज़िक उस्मानी जी ने अपनी बातों को रखा है, इस चुनाव में क्या मुद्दे होंगे जनता के, उस बात को भी बताया आप तक। आप ऐसी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए UP TiMES. मैं फरहान आकिब खान, दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।
बहुत शुक्रिया।